गुड़ाकुन फ्रेंड्स हमारा आज का टॉपिक है फ्रिक्षन जिसे हम घर्षन भी कहते हैं जैसा कि हम जानते हैं कि कोई भी सर्फेस पूरी तरह से स्मूथ नहीं होती है और कुछ ना कुछ रफनेस हर किसी सतह पर रहती है अगर हम किसी भी सतह को जूम करके देखेंगे जैसा कि यहां पर दिखाया गया है तो हमें सर्फेस पर या सतह पर कुछ हाई और लोज या माउंटेंज पीक्स और वैलीज हमको दिखाई देंगे जिसे हम एस्पिरिटीज बोलते हैं जब दो सतह एक दूसरे पर के संपर्क में आती है तो यह पीक्स एंड वैलीज एक द बस्तू को चलाना या गती प्रदान करना चाहते हैं और उस पर बल लगाते हैं तो इस इंटरलोकिंग की वज़े से एको बल उत्पं होता है जो इस मूमेनट का या गती का विरोध करता है इस बल को हम बोलते हैं इसे f का की देहता है और इसे friction और या और दूसरा है डाइनेमिक फ्रिक्षन जब हमारी जो वस्तु या बॉडी है वह इस्थिर है या गती नहीं कर रही है तो उस अवस्था में जो फ्रिक्षन लगता है या पैदा होता है उसे हम कहते हैं Static Friction Dynamic Friction जब यह वस्तू या कोई भी बॉडी गती कर रही है उस अवस्था में जो Friction या घर्षन उत्पन होता है उसे हम बोलते हैं Dynamic Friction Dynamic Friction भी फिर से दो प्रकार का हो सकता है पहला Sliding Friction, दूसरा Rolling Friction यदि दो वस्तू के बीच में सतह से सतह का संपर्क है या Surface Contact है तो वहाँ पर जो Friction लगेगा उसे हम बोलते हैं Sliding Friction और यदि दो बॉडी के बीच में एक Line Contact या फिर Point Contact है तो उस समय में जो Friction वहाँ पर लगेगा उसे हम बोलते हैं Rolling Friction Students, Next है Limiting Friction जैसा कि हम Graph से देख सकते हैं जो Maximum Value of Friction या जो घर्षन की अधिक्तम जो सीमा है उसे हम Limiting Friction कहते हैं जब भी हम किसी वस्तू पर उसको चलाने के लिए बल लगाते हैं तो जैसे ही हम बल बढ़ाते हैं उसी के साथ साथ हमारी जो Friction है या Friction Force है वह भी बढ़ती रहती है जो हम यहां पर Graph से देख सकते हैं जैसे ही हमने P बढ़ाया तो साथ साथ हमारी Friction Force भी बढ़ने लगी यह हैं एक सीमा तक बढ़ती है जिसे हम बोलते हैं F Max और F Max को ही हम Limiting Friction बोलते हैं इस बिंदू पर पहुँचकर अगर हम बल और बढ़ाते हैं तो जो हमारी वस्तू है या Body है वो गती मिल जाती है या फिर वो motion में आ जाती है जैसे ही हमारी जो Body है या वस्तू है वो गती में हो जाती है तो जो हमारा friction है उसमें कुछ कमी आती है और उसके बाद ये बिलकुल constant हो जाता है जिसे हम बोलते हैं FD या फिर dynamic friction तो इस graph से हम समझ सकते हैं कि जो हमारा static friction है जब तक हमारी जो बस्तू है वह गती में नहीं आई है वह friction हमारा जो dynamic friction है उससे जादा है जैसे ही हमारी जो वस्तू है गती में आ जाती है तो हमारा friction कम हो जाता है इस graph से हम समझ सकते हैं कि जो हमारा static friction है वह 0 से Fmax तक जाता है जैसे जैसे हम force बढाते हैं वैसे वैसे हमारा static friction Fmax तक बढ़ता है इसके बाद आते हैं laws of static friction या फिर static friction के नियम इसका पहला नियम है force of friction always act in direction opposite to which body tends to move यानि कि जो हमारा friction force है वे हमेशा गती की दिशाग के विपरीत में ही लगता है static friction का दूसरा नियम है the magnitude of the force of friction is exactly equal to the force that tends to move the body मतलग कि जो friction है वे हमारी जो applied force है या हम जो बल लगा रहे हैं वस्तु को चलाने के लिए उसके बराबर होता है जैसे जैसे हम बल बढ़ाएंगे तो वैसे वैसे हमारा force of friction बढ़ेगा जैसा कि हमने पीछे ग्राफ में देखा दा तीसरा नियम हमें the magnitude of limiting friction bear's a constant ratio to the normal reaction between two surface जो friction है वे जो हमारी force है जो हमारा friction है और reaction का एक constant रहता है और mu equal to tan phi जहाँ पे phi है हमारा angle of friction इसका चोता नियम है force of friction is independent of area of contact but depend on reference of the surface इसका मतलब है कि जो हमारा friction force है वे जो सत्य संपर्क में है उनकी area या छेत्रफल पर depend नहीं करता है area चाहे कम हो या ज्यादा हो उससे हमारे friction पर कोई फरक नहीं पड़ेगा लेकिन जो surface की roughness है जो खुर्दरापन है उससे हमारी friction पर सीधे सीधे प्रभाव डलती है अगर roughness ज्यादा होगी तो force of friction ज्यादा होगा roughness कम होगी तो force of friction कम so the next is angle of friction अब मानते हैं कि एक plane है जो horizontal से एक angle बनाता है alpha उस पे एक body है जो rest कर रही है उसका एक weight है w जिसकी वज़े से एक reaction r जनरेट हो रहा है और initially the body is in equilibrium under action of forces w, r और f f is friction force equal to mu r so initially शुरुवात में एक plane है जो angle alpha बनाता है horizontal से और ये body अपने weight reaction r और friction force में एक equilibrium में है यानि कि इस्ती रवस्ता में अगर हम ये angle alpha धिरे धिरे बढ़ाएं और इतना बढ़ा दें कि जो ये body है वो नीचे की तरफ slide करना चुरू कर दें तो उस angle को जिस angle पे ये body नीचे plane पर slide करना चुरू कर देंगी उस angle को हम बोलते हैं angle of friction next is coefficient of friction जैसा पहले बताया गया है कि coefficient of friction mu is equal to f divided by r जहां पे f हमारा limiting friction है और r है normal reaction इसके बाद हमारे जो different cases है वो start होते हैं हमारा पहला case है equilibrium of a body on a rough horizontal plane यहने कि एक horizontal plane पर एक body रखी है तो उसके हम forces को कैसे analyze करें तो मानते हैं यह horizontal plane है इस पर एक body रखी है जिसका weight w है तो एक reaction equivalent opposite direction में हमें मिलेगी और हम एक force p लगाते हैं इसे pull करने के लिए जिसके वज़े से एक friction force इसके opposite direction में generate होगा तो जैसा हम जानते हैं equilibrium condition sigma h equal to 0 यानि कि horizontal direction में लगने वाली सभी forces का sum अगर हम करेंगे तो वो 0 होगा तो horizontal forces है F F और P तो P equal to F यह हमारी पहली equation है जहाँ पे F है is equal to mu r दूसरा है sigma v equal to 0 मतलब जो vertical forces हैं सभी vertical forces का sum equal to 0 होगा जो reaction है और w है यह हमारी दो vertical forces है तो r equal to w यह हो गया हमारा दूसरा equation जो हम इन दोनो equation को use करके जो इस तरह का जो case है उसकी numerical problems हम solve कर सकते हैं तो friends जो case अभी हमने discuss किया उसे हम अब समझते है एक example के जरिए जिससे हमें एक concept अच्छे से समझ में आ जाएगा So question is a body of weight 350 newton is lying on a rough horizontal plane having coefficient of friction 0.35 find the magnitude of force which can move the body while acting at an angle of 25 degree with horizontal So question कहता है कि एक body है जिसका बजन 350 newton है वो एक horizontal plane पर रखा हुआ है coefficient of friction हमें दिया है 0.35 और हमें निकालना है force जो हमें इस body को चलाने के लिए चाहिए और जो यह force P है वो हमारा horizontal से 25 degree पर लगा हुआ है So शुरू करते है solution हमें question में दिया गया है weight 350 newton, mu coefficient of friction 0.35 और angle alpha equal to 25 degree So अब हम apply करते हैं अपनी condition equilibrium condition sigma h equal to 0 तो यहाँ पे जो यह P है वो एक angle पे horizontal से angle alpha पे लग रहा है तो हम इसके दो components में break करेंगे जो इसका horizontal component होगा P cos alpha तो P cos alpha बराबर होगा F की और जैसे ही हम जानते है F है equal to mu A तो यह हमारी पहली equation बन गए उसके बाद हम दूसरा equilibrium condition use करेंगे sigma V equal to 0 तो हमारी जो vertical forces हैं W, R और जो P का vertical component होगा So W equal to R plus P sin alpha इसको हम फर्दर लिख सकते हैं R equal to W minus P sin alpha यह हमारी होगे equation set So friends now using equation 1 and 2 दोनों equation को एक साथ लाते हुए P into cos alpha की value 25 degree equal to mu हमने यहां पर R की value डाल दी है W minus P into sin 25 cos 25 की value और mu W और इन सब की values हमने रख दी और इसको solve करने पर हमें final value मिल जाएगी P equal to 116.20 इसी के साथ friends इस वीडियो में हम जो topic है वो यहीं पर रोकते हैं आगे के topic next video में cover किये जाएंगे So अगर आपको वीडियो पसंद आई तो आप इसको subscribe करेंगे Thank You